नेपाल से काठमांडू से पोखरा के लिए टूरिस्ट भी काफ़ी संख्या में जाते हैं, लेकिन अभी जो जानकारी मिल रही है ये जो एक छोटा विमान था और saurya airlines का ये विमान काठमांडू से पोखरा के लिए उड़ान भरा था। उड़ान भरते ही यह हादसा हुआ है। 19 लोग सवार थे। टेक्निकल सेल के जो लोग हैं, टेक्निकल जो स्टाफ्स होते हैं, वो इस एयरलाइंस में ज़्यादा संख्या में थे। अभी आधिकारिक तौर पर ये संख्या नहीं आई है कि कितने लोग थे। कुल संख्या 19 जरूर है, लेकिन उसमें जो तकनीकी सेल से जुड़े जो लोग थे, जो टेक्निकल स्टाफ थे, वो कितने थे, उसकी अभी अधिकृत जानकारी
जी, तकनीकी स्टाफ थे। हमारे पास कुछ और तस्वीरें आई हैं। नीतीश, जरा उन तस्वीरों को हमारे दर्शकों तक पहुंचा देते हैं। ये उस वक्त की तस्वीर है जब प्लेन क्रैश का शिकार हुआ। एयर स्ट्रिप से आप तस्वीरें देख रहे हैं, धुएं का एक गोला आपको उड़ता हुआ दिखाई देगा और अगला विमान टेक ऑफ के लिए जिस वक्त रनवे पर तैयार खड़ा था उस वक्त की ये तस्वीरें हैं। पीछे जो आप धुएं का गुब्बार देख रहे हैं, ये वो प्लेन है जो क्रैश हो गया उड़ान भरते ही। ये त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट काठमांडू से तस्वीरें हैं और हादसे के तुरंत बाद की तस्वीरें हैं, किस तरीके से विमान ने टेक ऑफ करते ही हाइट पकड़ने की बजाय क्रैश हो गया और आग के गोले में तब्दील हो गया। अभी तक जो जानकारी सामने आई है, इस विमान में 19 यात्री सवार थे। ये 19 यात्री काठमांडू से पोखरा की एक फ्लाइट पर सवार थे। saurya airlines का ये विमान है और जिसमें 19 लोग सवार थे और जिस तरीके से विमान में आग लगने की तस्वीरें हैं। और बड़ी खबर आपको बता दें, त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को इस वक्त सभी उड़ान सेवाओं के लिए बंद कर दिया गया है। एक बड़ा विमान हादसा, उसके बाद सारे रिसोर्सेज को इस हादसे से निपटने के लिए लगाया गया है और त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को फिलहाल बंद कर दिया गया है। कोई भी उड़ान त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ना टेक ऑफ करेगी ना लैंड करेगी। इस वक्त पूरा फोकस इस विमान के यात्रियों को रिट्रीव करने में या फिर इस विमान को हासिल करने में लगाया जा रहा है। यहां नेपाल की आर्मी और रैपिड रिस्पांस टीमें हम तस्वीरों में देख पा रहे हैं। जिस तरीके की तस्वीरें हैं जो स्पष्ट संकेत दे रही हैं कि बहुत बहुत बड़ा हादसा है, एक बुरी खबर है। नीतीश चंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नेपाल की एविएशन को हम देखें तो ज्यादातर 19, 20, 22 सीटर विमान होते हैं और उनकी मेंटेनेंस को लेकर इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारे सवाल उठाते उठते रहे हैं। ऐसा क्यों है कि नेपाल के एविएशन सेक्टर की यह हालत है?
जी हाँ, अक्सर नेपाल के एविएशन सेक्टर में इस तरह की खामियों की बात होती रही है और ऐसा नहीं है कि उसको लेकर कोई जांच टीम नहीं बनती है, जांच कमेटी बनती है, उसकी रिपोर्ट भी आती है, बावजूद जो रिकमेंडेशंस होते हैं, जो अनुशंसाएं होती हैं उसको लेकर उस पर अमल नहीं होता है। और यही कारण है कि इस तरह के हादसे जो हैं नेपाल में अक्सर सुनने को मिलते हैं। और ये बात सही है कि जो नेपाल की भौगोलिक स्थिति है, जिस तरह से वहाँ पहाड़ियों से घिरे हुए इलाके हैं और मौसम में जिस तरह से अचानक बदलाव आता है तो ये एक बात समझ में आती है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो एक मेंटेनेंस पॉलिसी होनी चाहिए और विमान के परिचालन से जुड़े जो गाइडलाइन है उसको फॉलो करने में भी खामियों की बात अक्सर इससे पहले आती रही है। इससे पहले भी कई हादसों के लेकर जो जांच टीम बनी उसमें इस तरह की शिकायतें आती रही हैं और इसलिए ये कहा जा रहा है कि नेपाल में अक्सर इस तरह के हादसे होते हैं। तो निश्चित रूप से नेपाल को लेकर ये जो चिंता है वो वाजिब है कि आखिर नेपाल में इस तरह के हादसे क्यों होते हैं और कुछ खास रूट ऐसे हैं जहां पर ये हादसे ज़्यादा होते हैं, जहां रास्ते में कई पहाड़ियां हैं, जहां मौसम में इस तरह के अचानक बदलाव होते हैं। लेकिन आज की जो घटना है वो निश्चित रूप से विमान की तकनीकी खामी से जुड़ी हुई बात है कि आखिर ऐसे विमान को कैसे टेक ऑफ करने दिया गया, जो टेक ऑफ करते ही आखिर ऐसा क्या हुआ, ये अभी वजह साफ नहीं है कि आखिर घटना हुई तो उसकी वजह क्या है, उसमें वक्त लगेगा। लेकिन जिस तरह से एक बार फिर ये हादसा हुआ है तो निश्चित रूप से अब इन सारे पहलुओं पर जांच होगी। फिलहाल जो तस्वीरें वहां से आ रही हैं वो साफ तौर पर बता रही हैं कि काठमांडू के त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जैसे ही जो प्लेन है टेक ऑफ किया, ये पोखरा के लिए विमान उड़ा था, 19 लोग सवार थे और जैसे ही ये विमान टेक ऑफ किया उसके बाद ये हादसे का शिकार हो गया है। और जब प्लेन अच्छी ऊंचाई पर पहुंच गया था उसके बाद चूंकि वो नीचे गिरा तो उसके बाद नीचे गिरते ही सीधे प्लेन में आग लग गई। प्लेन जो है पूरी तरह से आग के गोले में तब्दील हो गया। जो आसपास के लोग थे, चूंकि ये आबादी का इलाका है, वहाँ आसपास के जो लोग थे, आसपास की जो सड़कों से गाड़ियाँ जा रही थी, उस पे जो लोग जा रहे थे वो देखकर हैरान रह गए कि आखिर इतनी बड़ी घटना हो गई, कैसे फिर से हादसा हो गया। और वहाँ पर काफ़ी संख्या में लोग जमा हो गए हैं। एयरपोर्ट करीब है इसलिए वहाँ से आसपास के जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, वो मौके पर पहुँच गए हैं। नेपाली सेना को खासतौर से राहत कार्य के लिए वहाँ पर लगा दिया गया है। ग्यारह बजे के आसपास की ये घटना है, करीब एक घंटे का वक्त हो चुका है, लेकिन अभी भी आग की लपटें वहाँ दिखाई दे रही हैं। प्लेन में आग लगी हुई है, फायर ब्रिगेड की टीम भी वहां पर जरूर पहुंची हुई है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि कहीं कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसकी सांसें चल रही हो, जो किसी तरह से जीवित अवस्था में मिल जाए, ऐसे व्यक्ति को ढूंढा जा रहा है। लेकिन फिलहाल पांच शव जो हैं वो मिल चुके हैं, दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आग के गोले जिस तरह से नज़र आ रहे हैं उसमें इस बात की संभावना बहुत कम नज़र आ रही है कि शायद कोई इसमें बचा हो। चूँकि अक्सर इस तरह के हादसों में हम देखते हैं कि बहुत ही इत्तेफाक होता है जब कोई यात्री बच जाए। और ये एक छोटा विमान था और जैसे ही प्लेन गिरा और उसके बाद प्लेन के टुकड़े हुए और उसमें आग लग गई। तो फिलहाल अभी जो है जांच टीम वहां पर पहुंची हुई है और वहां राहत और बचाव कार्य चल रहा है। एयरपोर्ट के साथ साथ जो नेपाली सेना के लोग हैं वो भी वहां पर मौके पर पहुंच गए हैं। तमाम स्थानीय जो अधिकारी हैं वो मौके पर पहुंच गए हैं। एम्बुलेंस की गाड़ियां पर पहुंच चुकी हैं। आसपास के जो अस्पताल हैं उनको अलर्ट कर दिया गया है और फिलहाल अभी जो है इस बात का इंतज़ार किया जा रहा है कि और जो डिटेल्स हैं कि आखिर 19 लोग जो सवार थे वो सभी कौन लोग थे, कहाँ से कहाँ उनको जाना था, क्या सिर्फ टेक्निकल जो स्टाफ थे वो थे या कुछ यात्री भी इसमें सवार थे, और ये सारी जानकारी अब थोड़ी देर में सामने आएगी।